Hello students, my name is Geetanjali Andheriya, welcome to Step Up Academy. आपने hindi साहित्य जगत में नाम सुना होगा जिन्होंने कृष्ण के बचपन की बाल लीलाओं का बहुत अधिक वर्णन किया है, जिन्हें वात्सल्य रस का सम्राट भी माना जाता है। कृष्ण की हर बात को इतनी सजीवता के साथ व्यक्त करने वाले उनके भक्त जो हैं, जो जन्मांध थे, जी हाँ आप सही पहचाने, सूरदास जी। तो सूरदास जी का ही एक पाठ है आपके पद्य खंड में, पाठ एक, जिसमें सूरदास जी के पद है जो भ्रमर गीत के नाम से लिखा गया है। तो आप समझ गए होंगे कि प्रथमा पाठा पाठ एक क्षितिज कक्षा नौवीं का है ये पाठ सूरदास। भ्रमर गीत क्यों बोला गया? तो जब उद्धव कृष्ण का संदेश लेकर आए थे, जब कृष्ण मथुरा चले गए थे वृंदावन को छोड़कर, ब्रज की गलियों को छोड़कर, तो जो मथुरा जाने लगे और गोपियां बहुत रोई, सारे यहाँ तक कि गायें भी रो रही थी। गोपियों को उन्होंने ये कहा कि तुम रो मत, मैं वापस आऊंगा, मैं वचन देता हूं तुम्हें, मैं वापस लौटूंगा। लेकिन पाठ में बताया गया कि वो वापस नहीं लौटे, बल्कि अपने मित्र उद्धव के हाथ से उन्होंने योग का संदेश भेज दिया कि गोपियों से कह देना कि वो मुझे भूल जाएं और अध्यात्म आत्मा का ध्यान करें। तो गोपियों को ये बात उद्धव की अच्छी नहीं लगी। उद्धव आके संदेश सुनाते हैं तो उद्धव के बारे में गोपियां बहुत कुछ बोलती हैं, लेकिन डायरेक्ट उद्धव से नहीं बोलती हैं। उद्धव और गोपियों के मध्य एक भंवरा होता है, उस भंवरे को संकेत करते हुए सारी बातें वो उद्धव से बोलती हैं। इसीलिए इस जो ये पद्य खंड है, ये पद्य जो आपका पाठ है, इस पाठ को भ्रमर गीत नाम दिया गया है। अब हम यहाँ से ये लिखा जिन्होंने है, ये जिनकी ये पंक्तियां हैं सूरदास जी, सबसे पहले इन कवि का हम परिचय पढ़ते हैं। सूरदास का जन्म सन चौदह सौ अठहत्तर, 1478 में माना जाता है। एक मान्यता के अनुसार उनका जन्म मथुरा के निकट रुनकता या रेणुका क्षेत्र में हुआ था, ऐसी मान्यता है। जबकि दूसरी मान्यता के अनुसार उनका जन्म स्थान जो है वो दिल्ली के पास सीही माना जाता है। महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्य सूरदास अष्टछाप के कवियों में सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं। वे मथुरा और वृंदावन के बीच गौ घाट पर रहते थे और श्रीनाथ के मंदिर में भजन कीर्तन करते थे। सन उन्नीस सौ तिरासी में सॉरी पंद्रह सौ तिरासी में अर्थात 1583 में पारसोली में उनका निधन हो गया। तो ऐसे ऊपर जो जन्म की मान्यताएं, ये मान्यताएं मान्यताएं बोल रहे हैं, अर्थात ऐसा माना गया है, अभी पूरी तरीके से वो डिक्लेयर ऐसा नहीं है, अलग-अलग मान्यताओं से लोग देते हैं उनके जन्म को। उनके तीन ग्रंथों कौन-कौन से जो प्रसिद्ध हैं, सूरसागर, सूर साहित्य, सूर सारावली और साहित्य लहरी।
सूरसागर में ही सर्वाधिक वो लोकप्रिय हुए हैं। सूरसागर उनका बहुत प्रसिद्ध हुआ। खेती और पशुपालन करने वाले जो भारतीय समाज का दैनिक अंतरंग और मनुष्य की स्वाभाविक वृत्तियों का जो चित्रण है वो सूर की कविता में मिलता है। सूर वात्सल्य और श्रृंगार के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। वात्सल्य रस के तो ये सम्राट माने जाते हैं। श्रृंगार ये क्योंकि जब उन्होंने राधा और यहाँ पर गोपियों का वर्णन किया है तो बिल्कुल श्रृंगार रस आया है। विरह का गोपियों से जब कृष्ण दूर हो गए तो विरह श्रृंगार का वर्णन किया है। कहीं यदि राधा की बात की है तो वहाँ पर संयोग श्रृंगार का किया है। तो वात्सल्य और श्रृंगार के ये श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। कृष्ण और गोपियों का प्रेम सहज मानवीय प्रेम की पर प्रतिष्ठा करता है। सूर ने मानव प्रेम की गौरव गाथा के माध्यम से सामान्य मनुष्यों को हीनता बोध से मुक्त कराया, उनमें जीने की ललक चाह पैदा की। उनकी कविता में ब्रज भाषा का निखरा हुआ रूप है। वह चली आ रही लोकगीतों की परंपरा की ही श्रेष्ठ कड़ी है। तो इनकी जो ये यहाँ की भी जो आप पद्य देखेंगे यहाँ के, वो भी कैसे हैं, ब्रज भाषा में ही लिखे गए हैं। उन्होंने ब्रज भाषा का ही प्रयोग किया है। तो आपको कुछ शब्द ऐसे मिलेंगे जो आपकी खड़ी बोली से बहुत अधिक मिलते जुलते हैं, लेकिन उनका प्रयोग कई अलग अलग जगहों पर होता है। पर ये जो मुख्य तौर पर ये ब्रज भाषा का प्रयोग है। पद है जैसे, उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, अपरस रहत स्नेह तगाते, नाहिन मन अनुरागी। पुरयनी पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी। ज्यो जल माह तेल की गागरी, बूंद न ताको लागी। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी। सूरदास अबला हम भोरी, गुर चांटी ज्यो पागी। ये पूरी पंक्तियों में उन्होंने व्यंग किया है, कठोर व्यंग कमेंट जिसे आप कहते हैं, किस पर? उद्धव पर। पहली पंक्ति में ही वो कहते हैं, उद्धव तुम तो बड़ अति बड़ भागी, तुम तो बहुत भाग्यवान हो, तुम तो बड़े किस्मत वाले हो। ये क्या था? ये व्यंग था। कैसे किस्मत वाले हो? अपरस रहत स्नेह तगाते, तुम उनके रस से, उनके प्रेम से, उनके स्नेह से, किसके? कृष्ण के। अपरस, बिना उनको छुए रह गए, उनसे दूर रह गए, उनके स्नेह से दूर रह गए। ना ही मन अनुरागी, और ना ही तुम्हारा मन उनके प्रति लगाव में हुआ, ना उनके प्रति मन अनुराग में हुआ। तुम तो बड़े किस्मत वाले हो कि तुम कृष्ण के पास रहकर प्रेम ना सीख पाए, उनसे तुम प्रेम ना कर पाए। पुरयनी, पुरयनी मतलब कमल, पात मतलब पत्ता, कमल का पत्ता रहत जल भीतर, रहत मतलब रहता है जल के भीतर। आप कमल के फूल को देखिए तो पत्ता जल के भीतर रहता, किंतु तारस देह न दागी, किंतु वह उस रस, उस जल में अपनी देह को नहीं डुबाता, मतलब देह को उसमें भीगने नहीं देता वो।
और एक और उदाहरण, जैसे जैसे कमल का पत्ता जल में रहते हुए भी जल को अपने ऊपर नहीं आने देता, वैसे ही तुम कृष्ण के पास तो रहे पर कृष्ण के मोह से वंचित रहे, तुम कृष्ण से प्रेम नहीं कर पाए। एक और उदाहरण देती हैं, ज्यों जल माह तेल की गागरी, जैसे जल के माह अर्थात जल के मध्य में यदि तेल का कोडिंग की हुई, तेल लपेटा हुआ यदि गागरी, एक गगरी यदि वहाँ डाल दी जाए पानी में, तो वो पानी जो पानी में यदि हम ऐसे रखें फिर उसे उठाकर देखें तो वो चारों तरफ से गीली ही नहीं होती, अर्थात तेल की जो कोडिंग आपने की है उसमें पानी चढ़ ही नहीं पाता। बूंद न ताको लागी, एक बूंद भी उस गागर में नहीं लगती। तो आप वैसे ही हो, आप वहां रहे तो सही, उनकी नदी में आप रहे तो सही, लेकिन उस नदी का जो जल है प्रेम पूर्ण, प्रेम रस से जो पूरा भरा हुआ है, उससे तुम गीले नहीं हुए, भीगे नहीं, उनके प्रेम में तुम समाये नहीं। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, प्रीति नदी प्रेम रूपी नदी जो कृष्ण के पास से बहती है, क्योंकि ये तो मुमकिन ही नहीं कोई कृष्ण के पास रहे और प्रेम ना करे। कृष्ण के पास से जो प्रेम की नदी बहती है उसमें तो तुमने पैर भी नहीं डुबोया, पैर पाँव ना बोरियो, बोरियो मतलब डुबाना, पाँव मतलब पैर, पैर भी नहीं डुबाया। दृष्टि ना रूप परागी, और अपने उस तरफ तुमने अपनी नजर ही नहीं डागी, उस डाली, वहां तुम अनुराग में ही नहीं लिप्त हुए। सूरदास कहते हैं यहाँ पर कि वो कह रही हैं कि हम अबला भोरी, हम तो वो अबला नारी, अबला मतलब जिसमें बल ना हो, हम तो ऐसे अबला और भोली, भोरी मतलब भोली हैं कि गुर, गुर मतलब गुड़, चांटी मतलब चींटी, ज्यों पागी, पागी मतलब उसमें जो चिपक जाती है, जैसे चींटी गुड़ में चिपक जाती है, चाह कर भी वो गुड़ से मुक्त नहीं हो पाती और वहीं प्राण त्याग देती है, हम भी वैसे ही उस चींटी के समान है और गुड़ है हमारे कृष्ण, कि हम उनसे प्रेम में इस तरह उनसे लिप्त हो चुके हैं कि अब तो केवल हमारे प्राण ही जाएंगे, उनसे हम छूट ना पाएंगे। तो सारी पंक्तियों में क्या किया उन्होंने, सारा कमेंट, तुम अति बड़भागी नहीं, तुम महा के दुर्भाग्यवान हो यार, तुमने तो वहां जाके कुछ किया ही नहीं, प्रेम किया ही नहीं, प्रेम सीखा ही नहीं, नदी में पैर डुबोया ही नहीं। नदी मतलब प्रेम के रस में नहीं डूबे आप, कृष्ण के पास रहकर प्रेम नहीं किया, कृष्ण के पास रहकर प्रेम नहीं सीखा, हमें योग का संदेश देने चले आए, तो फिर तो हम भोली हैं। हमने तो कृष्ण से इतना प्रेम किया कि हम तो वो गुण हैं तो हम चींटी हैं, चिपक चुके हैं और अब छूटने वाले नहीं है। तो इन पंक्तियों में उन्होंने वही तो बताया कि सारा का सारा व्यंग के रूप में यहाँ पर उन्होंने दर्शा दिया। इन पंक्तियों में गोपियां उद्धव से व्यंग करती हैं और कहती हैं कि तुम बहुत ही भाग्यशाली हो जो कृष्ण के पास रहकर उनके प्रेम और स्नेह से वंचित रहे। तुम कमल के उस पत्ते के समान हो जो रहता तो जल में है परंतु जल में डूबने से बचा रहता है। जिस प्रकार तेल की गगरी को जल में भिगोने पर भी उस पर पानी एक बूंद भी नहीं ठहर पाता, ठीक उसी प्रकार तुम कृष्ण रूपी प्रेम की नदी के साथ रहते हुए भी उसमें स्नान करने की बात तो दूर, तुमने तो उसमें अब प्रेम की एक छींट भी अपने ऊपर नहीं पड़ने दी, एक बूंद भी अपने ऊपर तुमने नहीं आने दी। तुमने कभी प्रीति रूपी नदी में, प्रेम रूपी नदी में पैर भी नहीं डुबोए। तुम बहुत विद्वान हो, इसलिए कृष्ण के प्रेम में तुम रंगे ही नहीं।
परंतु हम तो भोली भाली गोपिकाएं हैं, इसलिए हम उनके प्रति ठीक उसी तरह से आकर्षित हो गए और आकर्षित हैं जिस तरह से गुड़ से आकर्षित हो जाती है चींटी। और उनके प्रेम में हम उसी चींटी के समान कैसे हैं, वो कह रहे हैं कि लीन है। तो ये क्या था? ये उनका कृष्ण के प्रति इतना प्रेम है कि जो बात वो कह रहे हैं वो बात वो व्यंग में टाल रही हैं और उनको ही चार बातें व्यंग में सुना रही हैं कि तुम नहीं कुछ कर पाए, तुम इसलिए प्रेम की परिभाषा ही नहीं समझते हो, तुमने वहाँ रहकर तुमने कुछ भी नहीं पाया, पर ठीक है तुम विद्वान होगे, तुम योग की भाषा समझते होगे, तुम्हें प्रेम करना नहीं आता होगा, तुम्हें प्रेम सीखना नहीं आता होगा, लेकिन हम तो भोले भाले हैं और हम तो उनके प्रेम में उसी तरीके से <clears throat> मोह में आकर्षित हो गए जिस प्रकार एक चींटी गुड़ की तरफ चली जाती है। तो हम पढ़ते हैं अब अगला पद। तो देखिए, मन ही मन की मन ही मांझ रही, कहिए जान कौन पे उद्धव नाही परत कही। अवधि आधार आस आवन की, तन मन व्यथा सही। अब इन जोग संदेशनि सुनि सुनि बिरहनि बिरह दही। चाहती हुतिम गुहारी जिततई उततई धार वही। सूरदास अब धीर धरई क्यों मर जादा ना लही। तो यहाँ पर गोपियां आप क्या कह रही हैं, देखिए, मन की मन ही मांझ रही, मतलब मन की बात मन में ही रह गई। कहिए जाई कौन पे उद्धव, कैसे मैं उद्धव से कह दूं, कहिए जाई मतलब कैसे उस पर उद्धव पर अपनी बात कह दूं, ना ही परत कही, कोई बात उससे नहीं कही जा सकती जो मुझे आपसे कहनी है। अवधि, अवधि मतलब होता है समय, तो अवधि आधार, आधार मतलब होता है आधार बेस, आपके आने के समय को की आस मतलब आशा, आपके आने की आशा को बांध कर बेस बनाकर तन मन व्यथा सही, तन और मन जो दुखी था आपके ना आने के कारण, सिर्फ आने आपके आने की उम्मीद में मन और तन जो अपने दुख दर्द था वो आपके आने की उम्मीद में सहन कर रहा था। अब इन जोग, जोग मतलब है योग, चूंकि ये ब्रज भाषा है तो यहाँ पर जोग अर्थात योग की बात की गई है। अब इन जोग संदेश सुन सुनी, वो कह रहे एक तो विरह व्यथा आपके कारण मैंने सही, लेकिन अब योग का संदेश सुन सुनकर विरहनी विरह दही, हम मुझ जैसी विरहनी को और अधिक विरह की पीड़ा दे रहे हैं। आपके वियोग में हम दुखी तो थे ही, योग का संदेश भेजकर आपने हमें और अधिक दुखी कर दिया है। जाती होतई गोहारी जितती, वो कह रहे जहां पर हम, गोहारी मतलब होता है अपनी पुकार लगाना, जहां हम पुकार लगाते थे, जितई, जितई मतलब जिधर हम पुकार लगाते थे, उततई धार बही, वहीं से ये धार बही, ये व्यथा की, व्यथा में और तकलीफ देने की जो धार है, जो कहानी है, जो कार्यक्रम है, वो वहीं से शुरू हुआ है जहां से हम अपने दुख का आपसे आलाप करते थे, जहां दुख की गुहार करते थे दुख दूर करने के लिए, तो जो दुख दूर करने वाला था उसी ने दुख देने की धार बहाई है।
सूरदास जी कहते हैं कि अब वो कह रही हैं, अब धीर धरें क्यों, अब हम क्यों धीर धरें, क्यों हम धीरज धरें, क्यों पेशेंस रखें। मर्यादा ना लही, जब मर्यादा मतलब मर्यादा, प्रेम की मर्यादा जब कृष्ण ने ही नहीं रखी है, कृष्ण ने प्रेम के बदले प्रेम नहीं दिया, वचनों का आदर नहीं किया, अपने वचनों पर अडिग नहीं रहे, मर्यादा को तोड़ दिया, तो अब हम गोपियां क्यों किसी मर्यादा में बंद कर रहे हैं। ये उन्होंने इन पंक्तियों में कहा है। आप देखिए इसका आगे, अभी तो हमने शाब्दिक अर्थ देखा था, अब इसका अर्थ देखिए, वही का वही, अच्छा अब आ रहा है अर्थ। इन पंक्तियों में गोपियां उद्धव से कहती हैं कि उनकी मन की बात मन में ही रह गई। वे कृष्ण से बहुत कुछ कहना चाहती थी, परंतु अब वे नहीं कह पाएंगी। वे उद्धव को अपने संदेश देने का उचित साधन, उचित पात्र नहीं समझती हैं। वे कहती हैं कि उन्हें बातें सिर्फ कृष्ण से कहनी है और किसी को वो अपनी बातें नहीं कह सकती। वे कहती हैं कि इतने समय से कृष्ण के लौटने के इंतजार में, लौटने की आशा को हमने आधार मानकर तन मन हर प्रकार की विरह व्यथा, हर प्रकार का दुख सहन किया है। ये सोचकर कि वे आएंगे तो हमारे सारे दुख दूर हो जाएंगे, इसी कारण सारे दुख हम सहन कर रहे थे। लेकिन अब क्या हो रहा है, परंतु श्री कृष्ण ने हमारे ज्ञान, हमारे लिए ज्ञान योग का संदेश भेजकर हमें और भी अधिक दुखी कर दिया है, हमारी विरह की अग्नि में और अधिक घी डाल दिया है। ऐसे समय में कोई अपने रक्षक को जब पुकारता है कि हमें बचा लो, हमें इस, इस व्यथा से, परंतु हमारा जो रक्षक है वही हमें दुख दे रहा है। हे उद्धव, अब हम धीरज क्यों धरें, कैसे धरें, जब हमारी आशा का एकमात्र तिनका ही डूब गया, अब कृष्ण ही नहीं आने वाले, तो हम किस लिए धीरज रखें। प्रेम की मर्यादा है कि प्रेम के बदले प्रेम दिया जाता है, किंतु हमें तो प्रेम के बदले प्रेम नहीं मिला। कृष्ण ने हमारे साथ छल किया है, आने का वादा करके वो वादा भूल गए, बल्कि भूल जाने की बात कह रहे हैं। तो उन्होंने मर्यादा का उल्लंघन किया है, तो हम भी कोई मर्यादा का पालन नहीं करेंगे। ये उन्होंने बात कही है बड़े ही विरह और दुखी होकर। अगले पद में वो क्या कह रही है सुनिए। हमारे ही हरिहारिल की लकड़ी, हमारे ही मतलब हमारे, हरि मतलब भगवान, कौन है? हारिल की लकड़ी। हारिल नामक एक पक्षी होता है जो उड़ते समय अपने पंजों में एक लकड़ी को दबा के रखता है, इस उम्मीद से कि हम जमीन पर नहीं गिरेंगे, ये लकड़ी हमें सहारा देगी। तो वहां पर लकड़ी का काम, सहारे का काम गोपियों के लिए कौन कर रहे हैं? कृष्ण। वो कृष्ण को पकड़े हुए हैं, कृष्ण उनकी हारिल की लकड़ी के समान है, इसलिए वो कह रही हैं कि हमारे ही हरि हारिल की लकड़ी, मन क्रम वचन नंद नंदन योर। मन मतलब मन से, क्रम मतलब कर्मों से, वचन मतलब वचनों से हमने नंद के नंदन को, के उर को, हृदय को यह दृढ़ कर पकड़ी, उनके हृदय को हमने जोर से पकड़ के रखा है, उनके हृदय को हमने अपने में संजो के रखा है, बहुत मजबूती से हम उनको पकड़े हुए हैं। जागत सोबत स्वप्न दिवस निसी, जागते सोते सपनों में, दिवस मतलब दिन, निसी मतलब निशा रात्रि, कान कान जकरी, कान्हा कान्हा का हम जाप कर रहे हैं। सुनत जोग लागत है ऐसो, वो कह रहे हैं सुना है कि जोग, सुनत मतलब योग की जो बातें हम सुन रहे हैं वो कैसी लग रही हैं, ऐसी जो करई ककरी, ऐसी लग रही हैं ये योग की बातें उद्धव तुम्हारे मुंह से सुनकर जैसे कोई कड़वी ककड़ी को खिला रहा हो। तो सूतौ व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी न करी। वो कह रहे हैं कि ऐसी गोपियां कह रही हैं ऐसी व्याधि, व्याधि मतलब रोग, ऐसा रोग ये लेकर आए हैं जिसको हमने कभी नहीं सुना। और कौन से रोग की बात कर रहे हैं वो, ये योग नामक रोग जो आप हमें लेकर आए। अब वो क्या कह रही हैं, यह तो सूर तिनहि ले सौंपो जिनके मन चक्री। यहाँ पर कह रहे हैं कि उद्धव से सूरदास जी बता रहे हैं कि उद्धव से गोपियां कह रही हैं कि तिनहि ले सौंपो, तिनहि मतलब उनको ही जाके ये योग की बातें सुनाओ, उन्हें ही ये संदेश सौंपो जिनका मन है चक्री, जिनका मन चारों दिशाओं में घूमता है। हमारा मन तो वैसे भी एक व्यक्ति पर स्थिर है और वो है कृष्ण। हमारा मन चारों दिशाओं में घूमता ही नहीं है। चारों दिशाओं में यदि कोई दिखता है तो हमें कृष्ण ही दिखते हैं। तो ये योग का संदेश उन लोगों के लिए होता है जिनका मन भ्रमित हो जाता है, और हमारा मन तो भ्रमित है ही नहीं, तो योग के संदेश, संदेश को सुनने की हमें तो आवश्यकता नहीं है। जिनका मन चक्री की तरह चंचल है, घूमता है इधर से उधर, उधर से इधर, एक जगह टिकता ही नहीं है, ऐसे लोगों को जाके योग का संदेश पढ़ाओ, हमको तो जरूरत नहीं है। आगे देखिए, इन पंक्तियों में गोपियां कहती हैं कि कृष्ण उनके लिए हारिल की लकड़ी के समान है। जिस तरह हारिल पक्षी लकड़ी के टुकड़े को अपने पैरों में दबाकर इस उम्मीद से रहता है, सहारा मानता है, उसी प्रकार श्री कृष्ण भी गोपियों के जीने का आधार हैं। मन, वचन और कर्म से ही उन्होंने नंद बाबा के पुत्र कृष्ण को अपना माना है। उनके मन को दृढ़ता से पकड़े हुए हैं। गोपियां कहती हैं कि जागते हुए, सोते हुए, दिन में, रात्रि में, सपनों में हमारा रोम रोम कृष्ण का जाप करता है, कृष्ण को ही भजता है। उन्हें उद्धव का संदेश कड़वी ककड़ी के समान लगता है। हमें कृष्ण के प्रेम का रोग लग चुका है। वो कह रहे हैं कि ये आप जो लेकर आए हैं और योग का रोग हमें नहीं लगा सकती, क्योंकि हमने तो इसके बारे में कोई सुना ही नहीं, ये कैसा रोग है हम नहीं जानते, इस रोग के बारे में तो हमने नहीं सुना जो रोग आप लेकर आए हो। आप जो ये योग का संदेश लाए हैं वो जाकर उन्हें सौंपे जिनका मन चंचल है, चूंकि हमारा मन तो पहले ही कहीं और लग चुका है और एक ही व्यक्ति पर है, हमारा मन तो चंचल नहीं है, इसलिए योग के संदेश सुनने की आवश्यकता हम सभी को नहीं है।
यहाँ उन्होंने बातें कर दी कि आपका योग हमें कड़वी ककड़ी के समान है, हमें को बिल्कुल मत सुनाओ। अगला और अंतिम यहाँ पर पद है, हरि है राजनीति पड़ आई। अब जितना व्यंग गोपियां कर रही हैं वो सारा का सारा व्यंग अब कृष्ण के लिए है कि ये हरि मतलब हमारे जो भगवान है ये तो राजनीति पढ़ लिए, पॉलिटिक्स जानते हैं, ये तो राजनीति पढ़कर आ गए। समझो बात कहत मधुकर के समाचार सब पाए। वो कह रहे कि ये जो मधुकर, मधुकर कहा गया है कृष्ण के, कि कृष्ण ने जो बात कही है, यहाँ पर कृष्ण की जो बात है वो तो विभिन्न प्रकार के समाचारों को एकत्र करके या समाचार के तौर पर मधुकर की जो बातें हमारे सामने आई हैं। एक अति चतुर होते पहले ही, एक अति, एक अति मतलब एक तो चतुर पहले ही थे कृष्ण, कृष्ण को तो चतुर मानते ही थे, चालाक चतुर, तो अपनी बातों में फंसा लेने वाले। तो एक अति चतुर होते पहले ही, वो तो एक तो पहले ही चतुर थे, सबको अपने वश में कर लेते थे। अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए, अब तो गुरु ग्रंथ मतलब बड़े-बड़े ग्रंथ पढ़ लिए हैं कि राजनीति जानने लगे हैं वो। बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी, वो कह रहे हैं अब तो लगता है कि उनकी बुद्धि भी बहुत बढ़ गई है। जोग संदेश पठाई, अब तो वो योग का संदेश पढ़ चुके हैं। उद्धव भले लोग आगे के परहित डोलत धाये, अब अपने मन फेर पाहिए चलत जो होते चुराए। अब यहाँ पर उन्होंने उद्धव से बात कही है कि हमारा मन जो ले गया है, हमारे मन तो हमें वापस दे दो, जिसने हमारा मन फेर लिया था मन वापस चाहिए। त्यों क्यों अनति करे आपुन, जे और अनीति छुड़ाए। अनीति छुड़ाए मतलब जो अनीति से अन्याय से हमको छुड़ाते थे वे स्वयं अनीति कर रहे हैं। आपुन मतलब स्वयं ही, वह स्वयं हम पर अनीति कर रहे हैं, अन्याय कर रहे हैं। राजधर्म तो यही सूर, यहाँ पर सूरदास जी कह रहे हैं कि गोपियां राजधर्म सिखाती हैं, राजधर्म के बारे में बता रही हैं कि उद्धव से जाकर, उद्धव तुम कह देना कि राजा का धर्म क्या होता है, आप तो राजा हैं, तो राजा का धर्म होता है कि जो प्रजा ना जाही सताए, कि राजा वह है जो अपनी प्रजा को ना सताए, जो प्रजा को सुख का अनुभव कराए, जो प्रजा के न्याय की बात करे, वो होता है राजा का धर्म। गोपियां कहती हैं श्री कृष्ण ने राजनीति पढ़ ली है। गोपियां बात करते हुए व्यंग पूर्वक कहती हैं कि वो तो पहले से ही बहुत चालाक थे, अब उन्होंने बड़े-बड़े ग्रंथ पढ़ लिए हैं जिससे उनकी बुद्धि बढ़ गई है। तभी तो हमारे बारे में कुछ जानते हुए भी उन्होंने ना, ना, मतलब जानते हुए भी उन्होंने उद्धव से संदेश भेजा है। उद्धव का इसमें कोई दोष नहीं है, ये तो भले लोग हैं जो दूसरों के कल्याण में इधर से उधर जाते हैं, आनंद का अनुभव करते हैं, इनका कोई दोष नहीं। इनको बोला गया कि संदेश सुनाओ, इन्होंने आके सुना दिया। गोपियां उद्धव से कहती हैं कि आप जाकर कहिएगा कि यहाँ से मथुरा जाते वक्त कृष्ण हमारा हृदय, हमारा मन अपने साथ ले गए थे, तो हमें हमारा मन अब क्या करो, वापस कर दें। वे अत्याचारियों को दंड देने का काम करने मथुरा गए हैं, परंतु वे स्वयं हम पर अत्याचार कर रहे हैं।
आप उनसे कहिए एक राजा को हमेशा ये करना चाहिए, कर्तव्य होना चाहिए कि वो अपनी प्रजा का ख्याल रखें, उन्हें किसी प्रकार का कष्ट नहीं पहुंचने दें। यही हमारा राज, यही तो राजधर्म है, यही राजा का धर्म है कि प्रजा को किसी भी प्रकार का कष्ट ना पहुंचने दें। तो यहाँ उन्होंने क्या किया, आपको पूरी की पूरी ये, ये बातें बताई, पूरी बातें सुनाई। और आगे भी है कि गोपियां उद्धव से कहती हैं आप जाकर कहिए ये, ये वही सारी बातें, वही मैंने दोबारा दबाया इसको। तो और अधिक आपका समय ना गवाते हुए हम बढ़ते हैं प्रश्न अभ्यास की तरफ। तो देखते हैं कि गोपियों, उद्धव, सूरदास जी ने इनके बारे में क्या कहा है और क्या प्रश्न में पूछा गया है। पहला प्रश्न है, गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग है? उन्होंने कहा था उद्धव तुम तो बड़े बड़े भर अति बड़ भागी। तो ये बड़ भागी कहने पे बाकी उद्धव भाग्यवान थे या कुछ ऐसा व्यंग किया गया था? तो जी हाँ, पूरा व्यंग ही किया गया था कि तुम बड़े भाग्यवान अर्थात तुम तो भाग्यहीन हो, जो कृष्ण के साथ रहते हुए भी प्रेम की गंगा में नहीं अपने आप को स्नान करा पाए। कृष्ण के साथ रहते हुए तुम्हें प्रेम नहीं हुआ, कृष्ण से आकर्षण नहीं हुआ, तुमने प्रेम को समझा नहीं, तो तुम जैसा कोई दुर्भाग्यवान ना होगा। ये सारी बातें उन्होंने व्यंग में कही थी, इसलिए व्यंग में कह दिया था तुम तो बड़े भाग्यवान हो। हम कह देते ना अरे तुमने तो क्या खूब पढ़ाई की, और समझ में आता है कुछ नहीं किया। तो क्या है, ये व्यंग करते हैं। और आपने घरों में ये व्यंग अपने मम्मी पापा से सुने होंगे और आप तुरंत आपके चेहरे पर भी मुस्कान होगी कि हाँ हमें भी यही सुनने में आता है, हाँ तुम तो दिन रात बैठे पढ़ते ही रहते हो ना। ये सब कहते हैं ना कि बहुत पढ़ लिया, अभी तो हम थोड़ा सा बाहर जाएं, हाँ तुम तो पढ़ते ही रहते हो दिन रात, बहुत पढ़ने वाले हो। क्या होता है इसमें आपको ही पता है कि व्यंग होता है। तो ऐसे ही कुछ व्यंग यहाँ पर भी है, तो बिल्कुल ही व्यंग ही कहा गया है। गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में व्यंग निहित है कि उद्धव वास्तव में भाग्यवान ना होकर अति या अति भाग्यहीन है। वे कृष्ण रूपी सौंदर्य तथा प्रेम रस के सागर में, सागर के सानिध्य में उसके पास रहते हुए भी उस असीम आनंद से वंचित हैं। वे प्रेम बंधन में बंधने एवं मन को प्रेम में अनुरक्त होने की जो सुखद अनुभूति है उससे पूर्णतः अपरिचित है। तो इसे आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं कि कृष्ण के पास रहने के बाद भी तुम कृष्ण के प्रेम में नहीं पड़ पाए, तुमने कृष्ण से प्रेम नहीं किया, आनंद का अनुभव नहीं किया, प्रेम की अनुभूति नहीं की, तो तुमसे बड़ा भाग्यहीन कौन होगा। अर्थात तुम बड़े भाग्यवान नहीं, या भाग्यवान व्यंग में है, अर्थात भाग्यहीन की बात कही गई है। अगला प्रश्न है, उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की ली गई है? तो किस किस से तुलना की गई थी? एक तो कमल के पत्ते से, जो पानी में रहते हुए भी उसके पत्ते पानी को अपने ऊपर नहीं लगने देते, और तेल चढ़ी गागरी पर जो कि पानी में डूबते ही पानी को अपने ऊपर नहीं आने देती। इन दोनों से उन्होंने उद्धव की तुलना की थी कि जैसे कमल का पत्ता पानी में रहते हुए पानी को अपने ऊपर नहीं रखने देता, एक गागरी जो तेल चारों तरफ तेल है, तेल अपने ऊपर पानी को नहीं चढ़ने देता, ठीक उसी प्रकार तुम हो कृष्ण की नदी में, प्रेम रूपी नदी में रहने के बाद भी तुमने प्रेम को अपने से अछूता रखा।
गोपियों ने उद्धव के व्यवहार की तुलना निम्नलिखित उदाहरणों से की है। गोपियों ने उद्धव के व्यवहार की तुलना कमल के पत्ते से की है, जो पत्ता नदी के जल में रहते हुए भी जल की ऊपरी सतह पर ही रहता है, अर्थात जल का प्रभाव उस पत्ते पर नहीं पड़ता है। श्री कृष्ण का सानिध्य पाकर भी कृष्ण का प्रभाव उद्धव पर नहीं पड़ा। वह जल के मध्य रखे तेल के गागर मटके की भांति है, जिस प्रकार जल की एक बूंद मटके को नहीं छू पाती है, मटके पर नहीं टिकती है, उसी प्रकार वो कह रहे हैं कि कृष्ण के प्रेम में रहकर, कृष्ण के चारों तरफ रहकर भी कृष्ण के प्रेम का प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ा, कृष्ण के प्रेम को आप छू तक नहीं पाए, तो वो ज्ञानियों की तरह आप इस तरह व्यवहार कर रहे हैं। ये सारी बातें उन्होंने क्या कही हैं, व्यंग्य के रूप में कही और कृष्ण उद्धव की इनसे तुलना भी की हुई है। तो दो प्रकार की तुलनाएं की हैं। तीसरा भी कुछ मिलता जुलता प्रश्न है कि गोपियों ने किन किन उदाहरणों के माध्यम से उद्धव को उलाहना दिए हैं, कौन कौन से उदाहरण दिए हैं। तो एक तो यही कि तुम कमल के पत्ते के समान हो, तेल चढ़ी गगरी के समान हो, कृष्ण के नदी प्रेम रूपी नदी में पैर नहीं डुबोए तुमने। तो गोपियों ने कमल के पत्ते, तेल की मटकी, प्रेम की नदी के उदाहरणों के माध्यम से उद्धव को उलाहना दी है, व्यंग किया है कि वे कृष्ण के साथ रहते हुए भी प्रेम रूपी नदी में उतरे ही नहीं। साक्षात प्रेम रूपी कृष्ण के पास रहकर भी, उनके सानिध्य में रहकर भी आप प्रेम से वंचित रह गए। ये सारी बातें उन्होंने उद्धव को उलाहना अर्थात व्यंग, उलाहना का अर्थ होता है व्यंग, व्यंग मतलब अंग्रेज, अंग्रेजी में आप जिसे कमेंट कहते हैं कि कमेंट कर रहे हो क्या मुझ पर, कमेंट कस रहे हो क्या मुझ पर, ऐसा भी बोल देते हैं। अगला प्रश्न है, उद्धव द्वारा दिए गए योग के संदेश ने गोपियों की विरह अग्नि में घी का काम कैसे किया? बिल्कुल किया। जहां गोपियां कृष्ण के आने की राह देख रही थी, उनके वचन को आधार मानकर अपने तन मन की व्यथा सह रही थी, वहीं यदि उद्धव गोपियों कृष्ण का संदेश लेकर आकर कहते हैं कि कृष्ण ने योग का संदेश भिजवाया है और खुद को भूल जाने की बात कही है। एक तो वो कृष्ण के वियोग में दुखी और ऊपर से योग का संदेश, कृष्ण के न आने की बात, तो सोचो वो विरह की अग्नि में, जो अग्नि दिल में धधक रही है उस पर घी डालेंगे तो वो तो और उछाल मारेगी। तो वो विरह की अग्नि में, विरह में दुखी व्यक्ति से ये कह दिया जाए कि तुम जिसका इंतजार कर रहे हो वो नहीं आने वाला, तो वो तो वो सारी की सारी बातें घी का काम करेंगी ना उस अग्नि में। तो वही बातें कर रही थी उद्धव की, उद्धव की जो बातें थी, उद्धव का जो योग का संदेश था वो घी का ही काम कर रहा था गोपियों की विरह व्यथा में। गोपियां कृष्ण के आगमन की आशा में दिन रात गिनती जा रही थी। अपने तन मन की व्यथा वो कृष्ण के आने के इंतजार में सह रही थी। कृष्ण को आना था, परंतु उन्होंने योग का संदेश देने के लिए उद्धव को भेज दिया। विरह की अग्नि में जलती हुई गोपियों ने जब कृष्ण के संदेश, उद्धव के संदेश में जब कृष्ण को भूल जाने, मतलब उद्धव के द्वारा कही बात में कृष्ण को भूल जाने और योग साधना करने का उपदेश जब उद्धव ने प्रारंभ किया तो गोपियों की विरह वेदना और अधिक बढ़ गई। इस प्रकार उद्धव द्वारा दिए गए संदेश ने गोपियों के की विरह की अग्नि में घी का काम किया। समझ में आया होगा आप लोगों को, क्योंकि पाठ आपने बहुत अच्छे से समझा है।
अगला प्रश्न है, मर्यादा ना लही के माध्यम से कौन सी मर्यादा ना रहने की बात कही है? कौन सी मर्यादा की बात कही थी? उन्होंने गोपियों ने कहा था उद्धव से कि कृष्ण ने तो प्रेम की मर्यादा ही ना निभाई। प्रेम की मर्यादा होती है, प्रेम के बदले प्रेम दिया जाता है, और कृष्ण ने प्रेम ना देकर हमें विरह दिया है और भूल जाने की बात कही है। तो कृष्ण ने जब मर्यादा ही ना रखी प्रेम की, तो हम कैसे कोई मर्यादा का पालन करें? हम भी कोई मर्यादा नहीं रखेंगे। देखिएगा अब उत्तर, मर्यादा ना लही के माध्यम से प्रेम की मर्यादा ना रहने की बात कही गई है। कृष्ण के मथुरा चले जाने पर उनके वियोग में विलखती गोपियां जल रही थी। कृष्ण के आने पर ही उनकी विरह वेदना मिट सकती थी, परंतु कृष्ण ने स्वयं न आकर उद्धव के हाथ से ये संदेश भेज दिया कि गोपियां हमें भूल जाएं, गोपियां योग साधना में लग जाएं और कृष्ण को भूल जाएं। तो उन्होंने ये कहा कि प्रेम के बदले प्रेम दिया जाता है और प्रेम के बदले तो हमें कृष्ण ने प्रेम न देकर विरह दिया है और योग की शुष्क धारा भेज दी, रूखा सूखा ये संदेश भेजा है कि हम उन्हें भूल जाएं। इस प्रकार कृष्ण ने मर्यादा नहीं रखी, उन अपने लौटने का वचन देकर भी उन्होंने वो वचन नहीं निभाया। तो प्रेम की मर्यादाओं को ना रखने की बात यहाँ पर कही गई है। अगला प्रश्न है, कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार व्यक्त किया है? किस प्रकार से उन्होंने व्यक्त किया है कि हम तो कृष्ण से इस तरह प्रेम करते हैं जैसे गुड़ की तरफ चींटियां आकर्षित हो जाती हैं और चाह कर भी गुड़ को छोड़ नहीं पाती, अपने प्राण त्याग देती हैं, वैसे ही हम तो अपना हृदय कृष्ण को दे चुके हैं और हमारा हृदय तो केवल एक ही व्यक्ति के पास है, हमारा मन तो भ्रमित है ही नहीं। ये सारी बातें उन्होंने दर्शाई यहाँ पर। गोपियों ने कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को, हाँ, हारिल पक्षी का भी उदाहरण दिया था कि जैसे हारिल पक्षी की एकमात्र सहारा वो लकड़ी होती है, वैसे ही हमारे जीवन का एकमात्र सहारा कृष्ण ही है और कृष्ण हमारी हारिल की लकड़ी के माध्यम से है। जिस प्रकार हारिल पक्षी को कोई लकड़ी तिनका पकड़े रहती है, उसे कोई दशा में उसे नहीं छोड़ती है, उसी प्रकार। और दूसरा उन्होंने क्या एक और उदाहरण दिया कि वो कैसे हैं, जैसे गुड़ में आ, उसी प्रकार देखिए आगे भी है, मन वचन कर्म से कृष्ण को अपने हृदय दृढ़ता से पकड़े हुए हैं, जागते सोते स्वप्न अवस्था में भी वो दिन रात कृष्ण को भजती हैं। फिर अपनी तुलना उन्होंने उन चींटियों से की है जो कि गुड़ से लिप्त हो जाती हैं और उसमें ही मृत्यु को प्राप्त हो जाती हैं। तो यहाँ पर क्या क्या है, हारिल की पक्षी, हारिल की लकड़ी को इन्होंने अपना एक वो यहाँ पर प्रेम और भक्त जो अपनी भक्ति है वो दर्शाई है। दूसरा उन्होंने क्या दर्शाया है, दिन रात सोते जागते वो कृष्ण की ही रटना लगाए रहते हैं। और तीसरा गुड़ की चींटियों के जैसी उनकी दशा है कि जिस तरह चींटियां गुड़ से चिपक जाती हैं, हम कृष्ण के प्रेम में लीन हैं। जैसे चींटियां वहां लिपटे लिपटे अपनी प्राण त्याग देती हैं, हम भी अपने प्राण त्याग देंगे।
गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही है? किन से कहा था? योग किसको दिया जाता है? ध्यान किससे कहने को कहा, करने को कहा जाता है? मन जब विचलित होने लगता है, मन जब भ्रमित होने लगता है, मन जब केंद्रित नहीं होता, तब कहते हैं कि ध्यान करो, ओम चैंटिंग करो, ये सब करिए। तो वो कह रही है हमारा ध्यान तो विचलित नहीं है, हम तो केवल एक ही व्यक्ति पर हैं, हमारा ध्यान तो केवल कृष्ण पर है, हमारा ध्यान तो इधर उधर भटकता ही नहीं है। तो एक काम करिए, ये योग का संदेश उसको जाकर सुनाइए जिसका मन चक्री की तरह घूमता है, जिसका मन चंचल है, जिसका मन स्थिर नहीं रहता है। ये थी उनकी वाक चतुरता, किसकी? गोपियों की, जिसको सुनकर उद्धव हार गए थे। देखिएगा, गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा ऐसे लोगों को देने की बात कही है जिनका मन चंचल है, जिनका मन इधर उधर भटकता है। उद्धव अपने योग के संदेश में मन को एकाग्र करने की बात कर रहे हैं, परंतु गोपियां कहती हैं कि हमारा मन तो पहले ही कृष्ण में एकाग्र हो चुका है, अनन्य प्रेम में पहले से ही एकाग्र है। इस प्रकार योग साधना का जो संदेश है वो उनके लिए उनके लिए गोपियों के लिए तो निरर्थक है। योग की आवश्यकता तो उन्हें होती है जिनका मन अस्थिर होता है, चंचल होता है। इसलिए गोपियां चंचल मन वालों के लिए योग का संदेश देने की बात उद्धव से कह रही हैं कि उन्हें दीजिए, हमें इनकी कोई भी आवश्यकता नहीं है। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत पदों के आधार पर गोपियों का योग साधना के प्रति दृष्टिकोण कैसा था? तो सबसे पहले तो उन्हें योग साधना शुष्क संदेश लगा, योग साधना, योग की बातें उन्हें कड़वी ककड़ी के समान लगी, योग उन्हें एक रोग के समान लगा। तो ये और योग का संदेश वो सुनना ही नहीं चाह रही थी। देखिए, प्रस्तुत पदों में योग साधना के ज्ञान को निरर्थक बताया है। यह ज्ञान गोपियों के अनुसार अव्यवहारिक और अनुपयुक्त है। उनके अनुसार यह ज्ञान उनके लिए कड़वी ककड़ी के समान है, जिसे निगलना उन्हें बड़ा ही मुश्किल है। सूरदास जी गोपियों के माध्यम से आगे कहते हैं कि वो कह रही हैं कि ये एक बीमारी है जिसके बारे में हमने कभी नहीं सुना है, इसलिए उन्हें ज्ञान की आवश्यकता नहीं है। तीसरे बार वो कह रही हैं कि योग का आश्रय तभी लेना पड़ेगा जब का उन, जब उनका मन चंचल हो, एकाग्र ना हो। तो हमारा मन तो पहले से ही एकाग्र है, हमें इसकी आवश्यकता नहीं। तो एक तो कड़वी ककड़ी की तरह लगी, दूसरा उनके लिए ये एक रोग के समान लगी, तीसरा उन्होंने कहा हमारे लिए ये अनुपयोगी है क्योंकि हमारा मन तो वैसे भी एक व्यक्ति में एकाग्र है, तो हमें इसकी जरूरत नहीं है। तो उनके योग साधना के प्रति ये दृष्टिकोण थे। आपको क्या करना है कि जैसा जैसा प्रश्न पूछा गया, यदि भक्ति दर्शाई गई है तो जहां जहां उन्होंने अपनी भक्ति को उदाहरण दिए हैं, कृष्ण हमारे लिए हारल की लकड़ी है, कृष्ण हमारे लिए गुड़ है, कृष्ण हमारे लिए दिन रात भजने वाला वो मंत्र है, तो ये क्या है? अनन्य प्रेम है। कहाँ उन्होंने कहा है कि हमें योग का संदेश नहीं चाहिए, कैसा लगा उनका योग का संदेश, तो वो सारी बातें लिख दो। कड़वी ककड़ी के समान है, रोग के समान है, एकाग्र मन वालों को इसकी जरूरत नहीं है, तो ये आपको सब याद हो जाएगा।
गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए? प्रजा का हित करे, प्रजा को दुख ना दे, प्रजा को सुख प्रदान करे, प्रजा के साथ न्याय करे। गोपियों के अनुसार राजा का धर्म उनकी प्रजा की हर तरह से रक्षा करना है, नीति से राजधर्म का पालन करना है। एक राजा तभी अच्छा कहलाता है जब वह अनीति का साथ न देकर नीति का साथ दे। तो उन्होंने ये बात कही है क्योंकि वहां राजा उनका नीति के साथ नहीं दे रहा है। गोपियों को कृष्ण में ऐसे कौन से परिवर्तन दिखाई दिए जिनके कारण वे अपना मन वापस पा लेने की बात कहती? वो कह रही हैं अब तो उन्होंने राजनीति पढ़ ली, पहले ही बहुत चतुर थे, हमारा मन चुरा ले गए, और अब तो उन्होंने बड़े-बड़े ग्रंथ पढ़ लिए, योग की साधना कर ली है, इसलिए योग का संदेश भेज रहे हैं। तो एक काम करिए, जो आप मेरा हृदय ले गए हैं उसे वापस कर दीजिए, फिर हम अपने योग की साधना की तरफ देखेंगे। तो देखिए, गोपियों को लगता है कृष्ण ने अब राजनीति सीख ली। उनकी बुद्धि पहले से भी बहुत तेज थी, बहुत चतुर थी। पहले वो प्रेम के बदले प्रेम दिया करते थे, लेकिन अब जब उन्होंने राजनीति पढ़ ली है तो वो अपने वचनों से भी मुकर जाते हैं। पहले दूसरों के कल्याण के लिए वो समर्पित रहते थे, परंतु अब तो वो अपना ही भला देख रहे हैं। उन्होंने पहले दूसरों के अन्याय से मुक्ति दिलाई, आज वो स्वयं अन्याय कर रहे हैं। श्री कृष्ण के इस कदम से गोपियों के मन और आहे-, आहत हुए हैं, कृ-, आहत हुए हैं। कृष्ण में आए इन्हीं परिवर्तनों को देखकर गोपियां अपना हृदय उनसे वापस मांग रही हैं। तो क्या है, प्रेम के बदले प्रेम चुकाते थे, अब प्रेम की मर्यादा भूल गए हैं, राजनीति पढ़ ली है, बुद्धि बहुत तेज हो गई है, पहले से ही तेज थे, पहले कल्याण का कार्य करते थे, अब हम पर वो अत्याचार कर रहे हैं। पहले अन्याय से मुक्ति दिलाते थे, परंतु अब अन्याय हमारे ऊपर ही कर रहे हैं। और, और मिल, मिलने की वचन दिए थे हमको, और अब वचन भूल कर हमें भूलने की बात कह रहे हैं। और फिर वो क्या कह रही हैं कि अ, इन्हीं सारे परिवर्तनों से, जब सारे इतने सारे परिवर्तन कृष्ण में मथुरा जाकर हो गए, तो वो उद्धव से कहती हैं कि जाकर उनसे कहिएगा हमारा हृदय वापस लौटा दे। अगला प्रश्न है, गोपियों ने अपने वाक चातुर्य से, वाक चातुर्य मतलब होता है वाणी की चतुरता से, ज्ञानी उद्धव को परास्त कर दिया। तो किस प्रकार की वाक चातुर्यता थी उनकी, उनकी विशेषताओं को लिखना है। वाणी में ऐसी कौन सी चतुरता थी कि उद्धव जैसे ज्ञानी भी हार गए। निम्न चतुरताएं थी, निम्न विशेषताएं थी। तानों द्वारा, उपालंभ द्वारा, मतलब ऐसे ताने मारे थे उन्होंने उद्धव को कि उद्धव चुप रह गए। गोपियों द्वारा उद्धव, अ, गोपियां उद्धव को अपने तानों के द्वारा चुप कर देती हैं, उद्धव के पास उनका कोई जवाब नहीं होता और वे कृष्ण तक को उपालंभ दे डालती हैं, कृष्ण को भी व्यंग में घसीट लेती हैं। उदाहरण के लिए, एक अति चतुर होते पहले ही अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए, बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी जग संदेश पठाए। तो उन्होंने क्या किया, यहाँ पर तानों के माध्यम से उनको चुप कर दिया। तर्क क्षमता, उन्होंने ऐसे ऐसे तर्क दिए, गोपियों ने अपनी बात तर्क पूर्वक कही कि हमारा मन तो एकाग्र है, हमें क्या जरूरत योग की, ये उनका तर्क था। तो वहां पर उन्होंने उनको निरुत्तर कर दिया। जैसे सुनत जो लागत ऐसो ज्यों कर, करे ककड़ी, तुम तो व्याधि हमको ले आए देखी सुनी न करी, यह तो सूरत नहीं ले सोपो जिनके मन चकरी। तो ये उन्होंने क्या कहा था, कड़वी ककड़ी है, हमको जरूरत नहीं, हमारा मन तो एकाग्र है, जिनका नहीं है उनको जाके बोलो। ये तर्क थे उनके जो कि सही थे।
आगे देखिए, अगला है व्यंगात्मक। इतने व्यंग किए थे उन्होंने, गोपियों की व्यंग करने की क्षमता ही अद्भुत थी। ऐसा लगा कि प्रशंसा कर रही हैं, पर वो तो क्या थे, व्यंग थे। और व्यंग के बाण इतने उद्धव को मारे कि उद्धव बाणों से घायल, व्यंग के जो वाणी थी वो उससे घायल हो गए। तीखे प्रहारों द्वारा गोपियों ने ऐसे ऐसे तीखे प्रहार किए हैं उन पर और उनके और कृष्ण पर कि वहां पर उद्धव तो तर्क क्षमता से, व्यंग से, तीखे वचनों से क्या कर दिया उन्होंने, उनके सारे के सारी बातों को परास्त कर दिया। संकलित पदों को, मतलब जो पद आए हुए हैं, ध्यान में रखते हुए सूर के भ्रमर गीत की विशेषता बताई। मैं आप लोगों को आ, मैंने बताया था ये भ्रमर गीत है। इस भ्रमर गीत की क्या विशेषताएं हैं, तो देखिए, सूरदास मधुर तथा कोमल भावनाओं का मार्मिक चित्रण करने वाले महाकवि हैं। ऐसे चित्रण करते हैं, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि बाकी गोपियों का जो वातावरण है, गोपियों और उद्धव की जो बातचीत वो हमारे सामने चल रही हो। ऐसा लग रहा है कि हम उनको सुन ही रहे थे, ऐसा लग रहा है कि वो हम अनुभव कर पा रहे हैं। ये किसकी कलाकारी है? ये सूरदास की कलाकारी है। इतने अच्छे शब्द उन्होंने दिए हैं कि वो हमें बिल्कुल सजीव चित्रित होते हैं। भ्रमर गीत में अनुभूति और शिल्प दोनों का मणिकंचन संयोग है। इसकी मुख्य विशेषता इस प्रकार है। भाव पक्ष क्या है इसका? भ्रमर गीत एक भाव प्रधान गीति काव्य है। ये गाने वाला है, गीति काव्य है। उदात्त भावनाओं का मनोवैज्ञानिक चित्रण हुआ है। भ्रमर गीत में गोपियों ने भंवरे के माध्यम से व्यंग किए हैं उद्धव पर। अपनी वचन वक्रता, सरलता, मार्मिकता, उपालंब, व्यंगात्मक कथा, तर्क शक्ति के द्वारा उन्होंने उद्धव के ज्ञान योग को तुच्छ बता दिया कि तुम्हारा ज्ञान योग कोई नहीं है। भ्रमर गीत में सूरदास ने विरह के समस्त भावों की स्वाभाविक और मार्मिक व्यंजना की है। तो उन्होंने ऐसे शब्दों का प्रयोग किया है, ऐसी मार्मिकता का प्रयोग किया है कि सब कुछ सजीव जान पड़ रहा है। गोपियों की वक्रता, उपालंब, तर्क शक्ति, व्यंग्यात्मकता, ये सारा प्रभाव जहां पर उन्होंने योग को तुच्छ कर दिया। तो और यहाँ पर भौरे के माध्यम से बताया गया ये गीति काव्य है, भावनाओं का मनोवैज्ञानिक चित्रण हुआ है, विरह का यहाँ पर वर्णन है। कला पक्ष क्या है, किस प्रकार के यहाँ पर आ, कला का प्रयोग हुआ है, मतलब कैसी भाषा, क्या प्रभाव रहा। तो भ्रमर गीत की कला जो है अत्यंत सशक्त है, प्रभावशाली, स्मरणीय है। भ्रमर गीत में शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है, तो भाषा शैली ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है। अलंकार यहाँ पर आए हैं, सूरदास ने भ्रमर गीत में अनुप्रास अलंकार, उपमा अलंकार, दृष्टांत अलंकार, रूपक अलंकार, व्यतिरेक, विभावना, अतिशयोक्ति आदि अलंकारों का प्रयोग किया है। छंद क्या है, तो भ्रमर गीत का जो रचना पद छंद है इस पद में स्वयं में वो स्वतंत्र भी हैं और परस्पर एक दूसरे से बंधे भी हैं। संगीतात्मक कथा, सूरदास कवि होने के साथ साथ सुप्रसिद्ध गायक भी थे। यही कारण है कि भ्रमर गीत में भी संगीतात्मक कथा का गुण सहज ही दृष्टिगत होता है, क्योंकि ये देखिए आप जैसा उनका चित्र देख पा रहे हैं कि ये केवल लिखते ही नहीं थे, ये कवि ही नहीं थे, ये गायक भी थे, ये अपने ही आवाज में गाते थे। तो कुछ गायात्मक शैली में ही ये गेयात्मक में दिया हुआ है। रचना अभिव्यक्ति में देखिए, उद्धव ज्ञानी थे, नीति की बातें जानते थे। गोपियों के पास ऐसी कौन सी शक्ति थी जो उनके वाक चातुर्य में मुखरित हो रही थी? देखिए उद्धव तो ज्ञानी थे, पर गोपियों में ऐसा क्या था जो वो बोल पा रही थी? तो गोपियों के पास कृष्ण के प्रति सच्चा प्रेम था, अनन्य भक्ति थी, जिस कारण उद्धव जैसे ज्ञानी को भी गोपियां अपने भक्ति का उदाहरण देते हुए, प्रेम का उदाहरण देते हुए उनको परास्त कर पाई थी। तो भक्ति और प्रेम के साथ गोपियों ने यह क्यों कहा कि हरि अब राजनीति पढ़ा है? क्या आपको गोपियों के इस कथन का विस्तार समकालीन राजनीति में नजर आता है? बिल्कुल। जिस प्रकार आज की वर्तमान समय की राजनीति में बड़े-बड़े नेता और मंत्री अपनी बातों से मुकर जाया करते हैं, जिस समय उन्हें जरूरत होती है उस समय बड़े-बड़े वचन देते हैं, और एक समय के बाद जब उनकी जरूरत पूरी हो जाती है, जब वो अपने पद पर बैठ जाते हैं, तब वो सारे वचनों को भूल जाते हैं। कहीं ना कहीं गोपियां कह रही हैं कृष्ण ने भी यही किया है। पहले उन्होंने हमें वचन दिया जब वो जा रहे थे, क्योंकि उन्हें अपना काम करना था, मथुरा जाना था, तो हमें कहीं ना कहीं सांत्वना देते हुए कि हम वापस जरूर आएंगे, हम वचन दे रहे हैं। लेकिन जैसे ही वो अपने स्थान पर पहुंच गए वैसे वो वचनों को भूल गए। तो यहाँ प्रतीत होता है कि वर्तमान समय में भी यही हो रहा है कि नेतागण अपने वचनों को भूल जाते हैं। तो गोपियों ने सही व्यंग किया है कि राजनीति में ऐसा होता है। गोपियों ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि श्री कृष्ण ने सीधी सरल बातें न करके रहस्यात्मक ढंग से उद्धव के माध्यम से संदेश भेजा है। गोपियों का कथन है कि हरि अब राजनीति पढ़कर आ गए हैं। आजकल की राजनीति में ये बातें नजर आती हैं। नेता अपनी बातों को घुमा फिरा कर कह देते हैं। कृष्ण ने भी उद्धव के द्वारा वही कहना चाहा। सीधे सीधे मुद्दे और काम को स्पष्ट नहीं करते बल्कि घुमा देते हैं, जनता समझ नहीं पाती। दूसरी तरफ गोपियों ने राजनीति व्यंग के रूप में कही है। आज के समय में भी राजनीति शब्द का अर्थ व्यंग ही है। बहुत पॉलिटिक्स आ गई आपको, तो ये व्यंग ही है। तो उस समय भी, भी राजनीति को व्यंग के रूप में गोपियों ने प्रयोग किया था कृष्ण के लिए। आज भी राजनीति का अर्थ यदि लिया जाए तो व्यंग में ही लिया जाता है। तो गोपियों ने जो बातें कही हैं वो आज के दौर में भी कहीं ना कहीं वो सही है। अब पूरे पाठ में जो भी शब्द आए हैं कठिन, वो यहाँ मैं एक साथ लेकर आई हूँ शब्द संपदा में। बड़भागी मतलब भाग्यवान होता है, बड़भागी अर्थात बड़े भाग्य वाला। अपरस मतलब होता है नीरस, शुष्क, मुरझाया सा, अछूता। तगा मतलब होता है धागा या बंधन। पुरैनी पात मतलब कमल का पत्ता, पुरैनी मतलब कमल और पात मतलब पत्ता। दागी मतलब दाग धब्बा। माह मतलब मैं। प्रीति नदी प्रेम की नदी। पाँव मतलब पैर, यहाँ माह मतलब मैं मतलब किसी के अंदर। बोरियो मतलब डुबाया।
परागी अर्थात मुग्ध होना। गुर चाटी ज्यो पागी, गुर मतलब गुड़, चाटी मतलब चीटी, ज्यो मतलब जैसे, पागी मतलब लिपटती है। आधार मतलब आधार वेश, आवन मतलब आगमन, विथा मतलब व्यथा दुख, विरहनी मतलब वियोग में जीने वाली को कहते विरहनी, विरह दही अर्थात विरह की आग में जल रही, हुती मतलब थी, गुहारी अर्थात रक्षा के लिए पुकारना, गुहार लगाना, पुकारना, आवाज लगाना। तो यहाँ पर शब्द संपदा पर हमारा पाठ समाप्त होता है। तो आपने कठिन शब्दों को भी देख लिया, इतने सारे प्रश्नों को देखा कि पूरा पाठ एक बार फिर कवर हो गया। साथ ही वर्तमान परिस्थितियों को भी देख लिया जहाँ पर राजनीति की बात आई है। तो अब हमारे दसवीं के विद्यार्थी कह सकते हैं कि आपका प्रथम पाठ सूरदास जो है, hindi का पाठ है, वो अब कंप्लीट हो चुका है। तो मुझे ऐसा विश्वास है कि एक बार में पाठ का पढ़ना उचित होगा। आपने एक बार में पाठ पढ़ लिया, दूसरी बार में आपने उसने प्रश्न उत्तर पढ़ लिए। एक बार में एक बार एक बात को जानना और दूसरी बार में दूसरी बात को जानना, और फिर दोनों का मिल जाना मतलब पूरा पाठ का कंप्लीट हो जाना। तो आपने ये पाठ को देखा, तो अभी तो आपने पाठ को मौका पढ़ने पर क्या होगा, इनसे जो छोटे-छोटे एमसीक्यू भी बनते हैं वो भी आपके सामने उपस्थित होंगे। तो इसके लिए कि पाठ से संबंधित और क्या-क्या आएगा, इसके लिए तो चैनल से जुड़ा रहना पड़ेगा। तो जो बच्चे अभी नए-नए चैनल से जुड़े हैं उनको मैं बता दूं कि अभी आप धीरे-धीरे देखते जाइए, जहाँ-जहाँ तक आपका पेपर का पैटर्न पहुँचता है, जैसे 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 आते हैं वो सब कुछ आपका कवर होगा। आप सही जगह और सही लोगों को यहाँ पर सुन रहे हैं, सब कुछ आपका कवर होगा, सब कुछ समझाया जाएगा और ऐसा कि आप समझते ही आपको याद भी हो जाएगा। आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं तो हमेशा अपने वीडियो में कहती हूँ कि रटना तो मना है, रटेंगे तो हम भूल जाएंगे। तो इस बात को ध्यान रखिए कि रटना नहीं है, बस चैनल से जुड़े रहिएगा, हम लोगों को सुनते रहिएगा, सारे अभ्यास आपके होते जाएंगे, हर सब्जेक्ट आपका क्लियर होता जाएगा और आपकी तैयारी अभी से प्रारंभ हो जाएगी। तो जब पार्ट एक हुआ है तो आपको पता है कि सभी पार्ट आएंगे धीरे-धीरे। तो कब आएंगे, कैसे आएंगे, इसके लिए तो बने रहना पड़ेगा साथ में। तो बने रहिए, चैनल से जुड़े रहिए, अगला पार्ट भी बहुत जल्द उपस्थित होगा आपके सामने। Thank you so much.